हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों स्वागत है आपका Sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम राजस्थान gk के अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों ये सभी प्रश्न आपकी वनरक्षक और वनपाल दोनों परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। इस प्रश्न के अंदर दोस्तों राजस्थान की झीलों के बारे में सबसे ज़्यादा ज़्यादा डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो के अंदर। और दोस्तों आप अगर यदि एक वनरक्षक और वनपाल बनना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपको राजस्थान की वन संपदा के बारे में पता होना चाहिए। और दोस्तों जो झीलें हैं वो भी तो वन की संपदा ही है, तो आपको इनके बारे में भी अच्छी तरह से पता होना चाहिए, ताकि आपसे अगर कोई इंटरव्यू में झीलों के बारे में पूछ ले तो आपसे इंटरव्यू का कोई भी एक क्वेश्चन ऐसा ना हो जो आपसे हल ना हो, आपसे उत्तर उसका ना दिया जाए। ठीक है दोस्तों, तो इसी लक्ष्य के साथ हम लोग डेली के डेली पढ़ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कर दें। दोस्तों सबसे पहला प्रश्न कहता है, राजस्थान में दक्षिण से उत्तर की ओर बहने वाली नदी है, यानी कि ऐसी कौन सी नदी है जो राजस्थान में दक्षिण से उत्तर की ओर बहती है? तो दोस्तों वो है आपकी चंबल नदी। कौन सी नदी है? चंबल नदी। दोस्तों चंबल नदी जो है वो राजस्थान के अंदर सबसे लोकप्रिय नदी है और राजस्थान के अंदर दक्षिण से उत्तर की तरफ बहती है। जैसे दोस्तों देखो चार दिशाएं होती है, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, ठीक है, इस तरह से होता है, उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम। तो ये जो है ना, ये राजस्थान में जो चंबल नदी है ना, वो दक्षिण से उत्तर की ओर बहती है, मतलब यहाँ से ऐसे बहती है ये राजस्थान के अंदर, ठीक है, इस तरफ से चलती है और ऐसे बहती है। तो याद रखिएगा इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, ए इसका सही ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि चंबल नदी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों क्या कहता है। अगला प्रश्न कहता है जवाई नदी किसकी सहायक नदी है? जवाई नदी जो है दोस्तों किसकी सहायक नदी है? वो है लूणी नदी की। कौन सी नदी की? लूणी नदी की। सहायक नदी का मतलब ये होता है दोस्तों कि इसका जो आधा पानी है वो इसके अंदर बहता है, ठीक है, यानी कि वो अपने पानी का आदान प्रदान इसके साथ करती है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है दोस्तों डी, यानी कि लूणी नदी। अगला प्रश्न देखते हैं क्या कहता है। अगला प्रश्न कहता है खारी नदी जिस अपवाह तंत्र का अंग है वह है। दोस्तों खारी नदी अपवाह तंत्र, अपवाह तंत्र कौन सा होता है? जहाँ पे जल का प्रवाह होता है वो वाला तंत्र, ठीक है। तो जल प्रवाह का जो तंत्र है उसका जो अंग है वो कौन सा है दोस्तों? तो वो है आपका बंगाल की खाड़ी। जो खारी नदी है ना वो बंगाल की खाड़ी के अंदर जाके विचलित होती है, वहां पे जाके विलय होती है। तो दोस्तों इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? बी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, बंगाल की खाड़ी। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों क्या कहता है। अगला प्रश्न कहता है इंदिरा गांधी मुख्य नहर किन जिलों के वर्ग से होकर नहीं गुजरती है? दोस्तों इंदिरा गांधी जिसे आप लोग राज कैनाल के नाम से भी जानते हैं राजस्थान के लोग, तो ये पूछ रहा है कि इंदिरा गांधी मुख्य नहर किन जिलों के वर्ग से होकर नहीं गुजरती है? तो दोस्तों वो ये तीन जिले हैं, जहाँ की वर्ग से होकर ये नहीं गुजरती है, वो है बीकानेर, जोधपुर और जैसलमेर। कौन कौन से जिले हैं? बीकानेर, जोधपुर और जैसलमेर। इन तीन जिलों से दोस्तों इंदिरा गांधी मुख्य नहर के जो है वो नहीं गुजरती है, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है दोस्तों? ए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या कहता है। अगला प्रश्न कहता है जवाई परियोजना से लाभान्वित नहीं होने वाला जिला है, वो कौन सा जिला है दोस्तों जो जवाई परियोजना से लाभान्वित नहीं हुआ है? और अभी अभी हमने पढ़ा है जवाई किसकी सहायक नदी है दोस्तों? लूणी नदी की, है ना। तो जवाई परियोजना से लाभान्वित नहीं होने वाला जिला कौन सा है दोस्तों? तो वो जिला है आपका बाड़मेर। कौन सा जिला है? बाड़मेर। राजस्थान का बाड़मेर जिला जो है दोस्तों वो एक ऐसा जिला है जो जवाई परियोजना से लाभान्वित नहीं हुआ है, बाकी सब जिले हो चुके हैं। अगला प्रश्न देखते हैं क्या कहता है, परवन परियोजना किस जिले में स्थित है? परवन परियोजना जो है वो दोस्तों वो आपके बारह जिले के अंदर स्थित है। राजस्थान का एक जिला है बारह, वहां पे परवन परियोजना स्थित है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? ए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न कहता है जवाई परियोजना किस जिले से प्रारंभ होती है? दोस्तों अभी अभी हमने पढ़ा जवाई परियोजना का लाभ किस जिले को नहीं मिलता है, और अब ये पूछ रहा है कि जवाई परियोजना जो है वो किस जिले से प्रारंभ होती है। तो दोस्तों जवाई परियोजना राजस्थान के पाली जिले से, कौन से जिले से? पाली जिले से जो है वो आरंभ होती है और इस तरह से वो पूरे भारत राजस्थान के अंदर फैलती है। तो जवाई परियोजना का करेक्ट ऑप्शन है ए, यानी कि पाली जिला। अगला प्रश्न देखते हैं क्या कहता है। अगला प्रश्न कहता है नर्मदा नहर परियोजना के किन जिलों में पानी मिलता रहा है? ठीक है दोस्तों, तो ऐसे जिले जिन्हें सदाबहार पानी मिलता रहा है वो है दोस्तों जालोर और बाड़मेर। ठीक है, जालोर और बाड़मेर को सदाबहार पानी मिलता रहा है नर्मदा नहर परियोजना के अंतर्गत। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है दोस्तों बी, यानी कि जालोर और बाड़मेर। अगला प्रश्न देखते हैं क्या कहता है। अगला प्रश्न कहता है राजस्थान की अपवाह प्रणाली को कितने भागों में बांटा गया है? दोस्तों अभी भी मैंने आपको बताया था अपवाह प्रणाली क्या होती है, जो राजस्थान के जल की जो प्रवाह है उसे हम लोग अपवाह प्रणाली बोलते हैं। तो ये कहता है राजस्थान की अपवाह प्रणाली को कितने भागों में बांटा गया है? तो दोस्तों इसे बांटा गया तीन भागों में, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। ठीक है, तीन भागों के अंदर उसे बांटा गया है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है दोस्तों ए। अगला प्रश्न कहता है काली सिंध परियोजना राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों काली सिंध परियोजना जो है वो राजस्थान के झालावाड़ जिले के अंदर प्रसिद्ध है। तो ए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या कहता है, भीमसागर सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है? तो दोस्तों खेतों में सिंचाई उचित तरीके से हो उसके लिए एक परियोजना बनाई गई थी जिसका नाम था भीमसागर परियोजना। इसका मतलब, इसका मतलब क्या होता है? भीमसागर का मतलब बड़ा सा समुंदर। तो भीमसागर सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है दोस्तों? तो वो है आपका झालावाड़ जिले से। कौन से जिले से है दोस्तों? राजस्थान का एक जिला है झालावाड़ जिला, उस जिले से भीमसागर सिंचाई परियोजना का संबंध है। तो सी इसका क्या है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि झालावाड़ जिला। अगला है गडीसर सरोवर कहाँ स्थित है? दोस्तों सरोवर का जिक्र हुआ है, गडीसर सरोवर कहाँ स्थित है? तो वो है आपके जैसलमेर के अंदर। राजस्थान की जानी मानी नगरी जैसलमेर के अंदर गडीसर सरोवर स्थित है, यानी कि इसका बी ऑप्शन क्या है सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न कहता है भारत में शुद्ध सिंचित क्षेत्र में राजस्थान का हिस्सा कितना है? तो दोस्तों राजस्थान का जो सहयोग है, राजस्थान का जो हिस्सा है वो है सात पॉइंट सात प्रतिशत। पूरे भारत के, पूरे भारत में जितनी भी शुद्ध सिंचाई हो रही है उसके अंदर सात पॉइंट सात प्रतिशत हिस्सा हमारे प्यारे से राजस्थान का है। ठीक है दोस्तों, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? बी इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या कहता है। अगला प्रश्न कहता है बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा था? ठीक है, चार ऑप्शन दिए हैं दोस्तों। तो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं को आधुनिक भारत का मंदिर कहा था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। जी हाँ, भारत के प्रधानमंत्री रहे पंडित जवाहरलाल नेहरू ने यह कहा था कि जो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है, बहुउद्देशीय का मतलब होता है दोस्तों एक से ज़्यादा उद्देश्य है रखना, ठीक है। तो एक से ज़्यादा उद्देश्य रख के जो नदियाँ बनाई जाती है, जिन नदियों का उद्गम किया जाता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना बोलते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है दोस्तों? सी इसका करेक्ट ऑप्शन है, यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने यह कहा था कि जो बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है वो आधुनिक भारत का मंदिर है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में फ्लूरोसिस की समस्या से पीड़ित कुबड़पट्टी क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों फ्लूरोसिस होता है वो राज, राजस्थान के अंदर आपको मिलेगा, कहाँ पे मिलेगा वो? नागौर और अजमेर जिले के अंदर, ठीक है। नागौर और अजमेर जिले को हम लोग कुबड़पट्टी क्षेत्र भी वहाँ पे बोलते हैं, क्योंकि वहाँ पे कुबड़ से जो लोग हैं ग्रसित हैं वो वहाँ पे पीड़ित आते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं फ्लूरोसिस। क्या बोलते हैं? फ्लूरोसिस, ठीक है। तो नागौर और अजमेर, ये बात आपको याद रखनी है, ए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या कहता है। अगला प्रश्न कहता है दोस्तों, भूता नाड़ी किस जिले में स्थित है? भूता नाड़ी, नाड़ी का मतलब होता है जैसे जो जैसे बावड़ी होती है उस तरह से होती है नाड़ी, पानी का संग्रह करने के लिए बनाई जाती है, इकट्ठा करने के लिए बनाई जाती है। तो ये कह रहा है भूतानाड़ी किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों भूतानाड़ी जो है वो जोधपुर जिले के अंदर स्थित है। राजस्थान का जिला जोधपुर, वहाँ पे क्या है, भूतानाड़ी स्थित है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन दोस्तों ए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या कहता है, मेनाल का झरना किन जिलों की सीमा पर स्थित है? मेनाल का झरना काफी फेमस भी है दोस्तों। तो मेनाल का झरना कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ और भीलवाड़ा जिले की सीमा के ऊपर है। कहाँ पे है? चित्तौड़गढ़ और भीलवाड़ा, ठीक है। तो बी इसका क्या है, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, चौदहवीं शताब्दी में किस झील का निर्माण कराया गया था? तो दोस्तों चौदहवीं शताब्दी के अंदर नक्की झील, नक्की झील का निर्माण कराया गया था, ठीक है। तो इसकी करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, याद रखिएगा नक्की झील। उन्नीसवां प्रश्न कहता है गेवसागर झील किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों गेवसागर जो झील है वो राजस्थान के डूंगरपुर जिले के अंदर स्थित है। कहाँ पे स्थित है दोस्तों? डूंगरपुर के अंदर स्थित है। तो ये बात आपको याद रखनी है, ए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा।
अगला प्रश्न, राजस्थान में कौन सी झील नमक उत्पादन में अग्रणी है? ये तो आप सभी को पता ही होगा दोस्तों, सांभर झील, ठीक है। सांभर झील जो है वो सबसे ज़्यादा नमक का उत्पादन करती है राजस्थान से, और राजस्थान से लोग नमक खरीद के बाहर देशों तक भी बेचते हैं इस झील का, ठीक है। तो सांभर झील जो है वो राजस्थान के नमक उत्पादन में सबसे अग्रणी झील है, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है दोस्तों सी, यानी कि सांभर झील। तो दोस्तों ये थे आज राजस्थान gk के महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि राजस्थान झीलों के बारे में थे। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन आप सभी के लिए, तो आप सभी इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें, ठीक है। और दोस्तों इसके अलावा जो भाई बहन ये चाहता है कि उसे rajasthan forest guard exam की तैयारी अच्छे से करनी है, तो वो हमारे चैनल पे एक प्लेलिस्ट है rajasthan forest guard exam 2020, उस पर आप सब कुछ देख सकते हो दोस्तों। ए टू जेड वीडियोज़ वहाँ पे पड़ी हुई है ताकि आपको जगह जगह भटकना ना पड़े, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आप बेटर प्रिपरेशन के लिए हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रहा हूँ, ठीक है। और कोई भी डाउट हो दोस्तों तो आप मुझे कांटेक्ट भी कर सकते हैं, नीचे मैं अपना कांटेक्ट दे दूंगा, ठीक है, डिस्क्रिप्शन के अंदर। इसके अलावा आपको क्या करना है दोस्तों, अपना प्यार बनाए रखना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करनी है लोगों तक, और ताकि लोग भी अच्छी तरह से पढ़ पाएँ। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना अगर आप नए हो तो, और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में साइड में जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा देना ताकि हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।